नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Technicalsarthi यूट्यूब चैनल में। आज के इस video में मैं आप लोगों को Batauga कि कैसे आप अपने pf के प्रोफाइल में अपना address update कर सकते हैं। यदि आपने अभी तक अपना address pf की प्रोफाइल में अपडेट नहीं किया है तब आपको pf का नॉमिनेशन करने में कठिनाइयाँ आ सकती हैं। दोस्तों, pf के प्रोफाइल में address update करने के लिए हमें सबसे पहले गूगल क्रोम ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर हमें सबसे पहले गूगल सर्च बॉक्स में Pf login लिख के हमें सर्च कर लेना है। इसके बाद जो सबसे पहली जो साइट आएगी उस पर ही हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पर pf अकाउंट में लॉगिन करने के लिए हमारे सामने एक लॉगिन पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें अपना uan नंबर, उसके बाद पासवर्ड और नीचे कैप्चा लिख के हमें साइन इन कर लेना है। यहाँ पर मैं आपको साइन इन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर सारी डिटेल्स फिल करने के बाद हमें साइन इन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर pf अकाउंट में लॉगिन होने के बाद एक अलर्ट वाला पॉपअप मैसेज शो होगा, इसे हमें क्लोज कर देना है। इसके बाद हमें सबसे पहले व्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और प्रोफाइल वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमारे सामने हमारी जो pf अकाउंट की जो प्रोफाइल है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो नाम, date of birth, father's name ये सब तो अपडेटेड है, लेकिन जो मेरा परमानेंट और current address है वो अपडेटेड नहीं है। हमें यहाँ पर अपना address update कर लेना है। दोस्तों, यदि आप अपना address update नहीं करेंगे तो आप pf का ई नॉमिनेशन नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, इसीलिए हम सबसे पहले अपना address update कर लेंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले address वाले ऑप्शन के सामने जो पेंसिल आइकन बना है उस पर हमें क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने एक इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना कंप्लीट address फिल कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर अपना कंप्लीट address फिल करने के बाद जो Permanent address है वही यदि आपका current address भी है तो आपको यहाँ पर नीचे चेकबॉक्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो Permanent address है वही आपका current address में भी ऑटोमेटिक फिल हो गया है। इसके बाद हमें अपडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, इसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो address है वो सेव सक्सेसफुली हो गया है। इसके बाद हम अपना प्रोफाइल में जाके भी अपना address चेक कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी प्रोफाइल में भी जो address है वो अपडेट हो गया है। इसके बाद हम अपना जो pf का नॉमिनेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, pf से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। दोस्तों, video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.